Hello ji, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? और आप सभी का indian mom jyoti में स्वागत है। तो मैं बना रही हूँ paneer, मतलब हस्बैंड बना रहे हैं और मैं शूट कर रही हूँ। तो इन्होंने फुल क्रीम लिया है आधा किलो और उसमें विनेगर और आधा पानी मिक्स किया है। और जैसे ही दूध में उबाल आया तो इसमें जो है ना हमने विनेगर डाल दिया, तो दूध जो है ना फटके अलग चुका हो चुका है, मतलब paneer अलग है और इसका जो पानी है वो अलग है। क्योंकि मेरे पास कमेंट आया था कि दीदी आप paneer कैसे बनाते हो, वैसे मैंने उनको कमेंट किया था बट मैंने सोचा कि चलो मैं दिखा ही देती हूँ। और बाहर से हम बहुत कम मंगवाते हैं paneer, तो घर में ही मोस्टली बना देते हैं। तो अभी इसको अच्छे से वॉश कर लिया है paneer को। तो अभी इसको paneer बनाने के लिए जो है ना मैंने हैंकी में, रुमाल में ले लिया है और पानी अलग कर दिया है। उस पानी का आप चाहो तो कढ़ी बना सकते हो। तो paneer तीन से चार घंटे में जो है ना paneer बनके तैयार हो जाता है। तो मैंने भारी भारी कुछ रख दिया है, इस पर पत्थर रख दिया है और इसके बीच में जो है ना मतलब जो ग्रीन वाली चलनी है ना इस पे रखा हुआ है, हैंकी में है, पानी भी सारा निकल जाएगा। और जो उसका एक वो होता है ना साइज़, साइज़ कह रही सॉरी, जो शेप होती है वो भी आ जाएगी। तो इस तरीके से रखना है भारी। और हमारा जो paneer है वो बनके रेडी हो चुका है। तीन से चार घंटे हो गए हैं। तो कल आरना को उसका paneer का पराठा लेकर जाना है, तो इसलिए जो है बनाया है। और बाहर से बहुत कम मंगवाती हूँ, घर का ही फ्रेश वाला paneer निकल जाता है। तो हम चारों के लिए, मतलब दो दो के लिए इनफ है, बहुत है ये। तो जो paneer है वो बनके रेडी हो चुका है। ये देखिए इस तरीके की शेप निकली है। अगर आप चाहो, अगर आप टोन का बनाना चाहो तो टोन का भी बना सकते हो, बट फुल क्रीम का जो है ना काफ़ी अच्छे से निकल जाता है paneer. तो ये बनके रेडी हो चुका है और मैं बनाऊंगी सुबह paneer का पराठा दोनों बच्चों के लिए। ये हो चुका है नेक्स्ट डे। और बस अभी मैं उठ के सीधा फ्रेश वगैरह होके ब्रश मैं कर रही हूँ। और जो paneer था ना वो अभी मैंने फ्रिज में, पानी में नहीं रखा था, ऐसे ही फ्रिज में रखा था। क्योंकि मेरे पास ये भी कमेंट आया था कि दीदी बहुत पहले आया था, बट मैं बनाती थी पर भूल जाती थी, क्योंकि सुबह सुबह बहुत जल्दी जल्दी रहता है ना, इसलिए। तो मैंने अभी paneer को पानी में नहीं रखा है, फ्रिज में ऐसे ही मैंने निकाल निकाल के मतलब ऐसे ही रखा हुआ था ताकि paneer का पराठा जब मैं बनाऊँ तो फटे नहीं। तो ये है जो मैंने रात को paneer बनाया था। और अभी मैं इसमें कुछ नहीं डालूंगी क्योंकि युवान के लिए भी है और आरना स्कूल के लिए भी लेकर जाएगी, इसलिए। तो इसमें मैंने सिर्फ धनिया के पत्ते डाल रही हूँ कट करके, और कैंची से ही कट कट मतलब बारीक बारीक कट करके डालती हूँ। युवान पास में ही है और वो परेशान हो रहा है इसलिए। तो अभी मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा काली मिर्च डालूँगी और उसके बाद मैं डालूँगी इसमें नमक, और काला नमक भी डालूँगी मैं, क्योंकि उसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। आप चाहो तो कुछ भी इसमें डाल सकते हो, प्याज भी डाल सकते हो। अगर आप प्याज डाल रहे हो तो नमक तभी डालिएगा जब आप रोटी मतलब उसमें आटे में फिल करने जा रहे हो, ठीक है, तभी डालना, नहीं तो प्याज भी अगर हम पानी जैसे उसमें नमक डाल देंगे और फिर आप प्याज भी डाल रहे हो तो प्याज भी जो है ना पानी छोड़ती है, इसलिए मैंने इसमें भी सब कुछ डाल दिया है। और पनीर बिल्कुल ड्राई है क्योंकि मैंने ऐसे ही फ्रिज में रखा था इसलिए, और तुरंत मैं बना दूंगी। मेरा जो पनीर का पराठा है बिल्कुल भी नहीं फटेगा। और आटा जो है ना आप ढीला मत लीजिएगा, थोड़ा सा टाइट ही रखिएगा आटा, ताकि अगर आप जब पनीर का पराठा बनाओ ना और तो फटे नहीं, इसलिए। तो धीरे धीरे हाथों से भेल बेलना है और सूखा आटा भी लगाना है ताकि जो है ना अच्छे से बेल जाए। धीरे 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 करके ही बेलना, अगर आप तेज़ तेज़ करके बेलोगे तो हमारा पनीर का पराठा फट जाएगा। तो बस ये देखो मैं आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल भी नहीं फटा है कहीं से भी। और अभी मैं करती हूँ, मेरा पनीर का पराठा फूल भी जाते हैं हमेशा, नहीं तो ऐसे मैंने जैसे देखा है कि पनीर का पराठा किसी का फट जाता है तो वो वैसे ही नहीं फूलता। और मेरे पना पराठे कोई भी कुछ भी पराठे बनाती हूँ ना कैसा भी, वो हमेशा फूलता है मेरा। तो ये हो गया है अभी एक आरना के लिए, अब मैं दूसरा बनाऊंगी युवान के लिए। तो ऐसे दो ही पराठे बन पाए थे तो दो ही बनाऊंगी मैं। आरना खा लेगी, उसको मैं ले जाएगी, उसका लंच मैं पैक कर रही हूँ। और लंच में वही पनीर का पराठा, एक सॉस रख दूँगी और मैं रखूँगी उसके लिए ऑरेंज। आरना का आरना का जो है ना लंच पैक करने के बाद मैं आ गई हूँ। आरना अपना ब्रश कर रही है। युवान को जो है ना अब मैं जो हम सब जो ब्रश करते हैं वही वाला, मतलब बच्चों वाला जो ब्रश आता है वो मैं उससे करवाती हूँ। अब जो फिंगर वाला ब्रश था ना वो अब मैं यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि युवान करवाता भी नहीं है और दो बार जो है ना उसके लग भी गया है, तो इसलिए जो है ना मैं इस ये वाला जो बच्चों वाला ब्रश आता है ना बड़ों वाला, तो वही मैं अब यूज़ करती हूँ, तो ईज़िली करवा लेता है, उसको अच्छा भी लगता है। तो देखो कैसे करवा रहा है ना। <laughs> और मैं इसमें कोई पेस्ट वगैरह कुछ भी नहीं लगाती हूँ, खाली सिंपल ही कर रही हूँ क्योंकि इतने छोटे बच्चे के लिए पेस्ट ठीक नहीं है, क्योंकि बच्चे क्या होते हैं ना, एक तो ठीक से कुल्ला भी नहीं कर पाते हैं और वो सटक और लेते हैं, इसलिए तो अभी मैं ऐसे ही करवा रही हूँ। जब वो समझदार हो जाएगा, थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, तब मैं उसको जो है पेस्ट करवाऊँगी, मतलब पेस्ट लगा कर फिर करवाया करूँगी। बच्चों वाला पेस्ट भी आता है जो कि वो आरना यूज़ करती है, अभी हम आरना को करवा रहे हैं। तो बस अभी मैंने जो है ना आरना चली गई है स्कूल के लिए। अब मैं युवान को धीरे धीरे करके मैं खाना जो उसका ब्रेकफास्ट है वो मैं करवा रही हूँ। और वो बाहर मतलब अंदर खेल रहा है, यहाँ पर खेल रहा है, यहाँ आ जाता है, अपनी खेलता रहता है। अब चलने लग गया है तो यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ बहुत सारे काम वो बिगाड़ता है, बहुत सारे। मैं सारे सामान उठा उठा के रखती रहती हूँ और वो गिराता रहता है नीचे। तो बस अभी ये बाहर जा रहा है, इसका ब्रेकफास्ट करवाती हूँ। बाकी मेरे काम हैं घर के, वो मैं जल्दी जल्दी करके निपटाती हूँ। तो अभी युवान का जो है ना ब्रेकफास्ट धीरे धीरे चल रहा है, तो मैं अभी दूध को उबालने के लिए रख रही हूँ, ये रह गया, भूल ही गई थी, दिमाग से निकल ही गया था कि दूध भी मुझे उबालने के लिए रखना है। अच्छा, अभी उबालने से पहले ना मैं थोड़ा सा पानी डालती हूँ, क्योंकि जब मैं उबालती हूँ ना तो वो नीचे से दूध जो है ना लगता नहीं है, जलता नहीं है। अगर आप नहीं करते तो ऐसा ज़रूर करिएगा, नहीं तो दूध क्या होता है नीचे से चिपक भी जाता है और जल भी जाता है, तो वो नहीं होगा। तो थोड़ा सा पानी डाल के तभी उबालिएगा उबालिएगा। <laughs> तो जी जी बिस्किट खुद से पकड़ो, खुद से नहीं पकड़ेगा, पकड़ो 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 पकड़ो। ये खुद से नहीं पकड़ता है, ये फेंक, ये रख दिया। मैं ले लाओ, मुझे दे दो। Thank you <laughs> thank you. ये पता है सुबह सुबह क्या करता है, जैसे उठ जाता है, मैं किचन में होती हूँ तो ये आवाज़ देता है, ऊ करता है, ऊ, और हाथ में लेके बैठता है सॉक्स। तो फिर ये जब आती हूँ तो मेरा हाथ पकड़ता है, ऐसे करता है और मेरे को सॉक्स दे देता है ताकि मैं उसको पहनाऊं और ये फिर बाहर आए खुद से। तो ये ऐसे कर रहा है, हो गया ना एक डेढ़ हफ्ता हो गया है, ऐसे कर रहा है एक डेढ़ हफ्ते से।
एक दिन तो आना हो जाती थी।
एक बार <laughs> एक बार तो आरना को दे दिया, आरना आरना मेरे पास आएगी, मम्मी युवान ने, गोलू ने ना वो दिया है मुझे, सॉक्स दी है पहनने के लिए, है ना? सही बात है ना, ये सही कह रहे हैं। अच्छा, आपके कमेंट बहुत आ रहे हैं इसकी हाइट के लिए और वेट के लिए। हाइट तो मैं कैसे नापूंगी, चेक करती हूँ, पर वेट वेट जो है ना, मैंने सोचा कि चलो मैं देख मैं भी देख लेती हूँ और आपको भी दिखाई देती हूँ कि क्या है इसका वेट कितना है, क्योंकि मेरा मन नहीं करता खैर वेट चेक करने का, तो क्योंकि पतला ही हो गया है इसलिए। अभी बेटा रुको ना गोलू, इसको तो उतर रहे, ये खुद से उतर जाता ना तो ये देखो, ये देखो, पापा पापा पीछे करो, पीछे करो, खड़ा हो रहा है। <laughs> हाँ तो मुझे इसका वेट चेक करती हूँ, अभी मैं थोड़ा सा काम निपटा लेती हूँ फिर करती हूँ इसका वेट आपके सामने, आपका मतलब आपके साथ शेयर करूँगी इसका वेट क्या है। अच्छा, ये जो है ना, ये युवान के लिए हमने देखो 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 देखो, ये युवान के लिए मंगवाया है, जो मरोड़ मरोड़े नहीं क्या बोलते हैं, गठी है ना, गठी वाला ना बेसन का, तो वो जो गठी वाले होते हैं ना वो वाले मिले नहीं थे, और ये भी काफ़ी अच्छे, ये भी बेसन के हैं, इसमें से अजवाइन है और इसमें नमक है, बस बहुत अच्छे हैं। तो ये वाला मंगवाया है मैंने, तो ये भी खा रहा है इजी। पहले पहले लेकर आए थे इसके पापा, तो वो थोड़े से इसमें डाल दिए मैंने, तो वो थोड़े से ना मिर्च वाले थे, मिर्च वाले खा तो लेता है, फिर उसके बाद ना पानी मांगता है, खैर मिर्च लगे तो पानी मांगेगा ही बच्चे। तो ये थोड़ा सा ना स्पाइसी वाले थे, इसलिए ये तो हम ही ख़त्म कर लेंगे। बाकी ये जो दूसरे वाले ना, ये गोलू और गोलू और आरना ये दोनों खा लेंगे, क्योंकि अच्छे लगते हैं ना ये। और मेरे पास कमेंट भी आया था कि आप बेसन के वो गठिए खिलाइए, क्योंकि वो गर्म होता है इसलिए।
तो किचन का मेरा सारा काम हो चुका है और मैंने बर्तन ना बाहर ला के रख दिए हैं, क्योंकि दो तीन दिन से जो है ना धूप अच्छी निकल रही है ना, तो मैं बाहर बर्तन ला के रख देती हूँ तो ईज़िली सूख जाते हैं बर्तन जल्दी से। और मेरे कपड़े भी वॉश हो रहे हैं, आधे कपड़े जो है ना मैंने सुखा दिए हैं और आधे कपड़े रह गए हैं जो कि मैं भी सुखाने रह गए। कपड़े भी बड़े जल्दी सूख जाते हैं अब तो, पाँच मिनट के कपड़े मेरे जो है ना सुखा देती हूँ। और बस अभी अंदर चलते हैं, अंदर जाके फिर काम थोड़े से निपटाती हूँ। सारा काम हो चुका है, बस अभी मैं करती हूँ युवान के लिए जो है मुझे बनाना शेक भी बनाना है तो वो बनाती हूँ मैं और उसको पिलाकर फिर जो युवान का जो मुझे आपके साथ उसका जो वे, वेट जो है ना वो मुझे चेक करना है कितना है, और मुझे भी अंदाज़ा हो जाएगा कि क्या वेट चल रहा है, क्योंकि मेरा खुद मेरा मन ही नहीं करता कि मैं उसका वेट चेक करूँ, क्योंकि बहुत दुख होता है जब एकदम से ना वेट को गिरता हुआ देखते हैं तो बहुत ज़्यादा दुख होता है। अभी बस मैं अपने बाल को सुखा रही हूँ, धूप अच्छी आती है रूम में, काफ़ी अच्छी धूप आती है रूम में, बालकनी में तीन बजे तक धूप रहती है। तो बस अभी यहाँ पर ये करते हैं और उसके बाद फिर मैं दिखाती हूँ आपको उसका वेट। ये देखो, एक तो ये कितना भी कर लो घर के अंदर साफ सफाई है, बच्चे नहीं साफ करने नहीं दे रखते। ये देखो, ये देखो, इसको अच्छा नहीं लगता। अभी खेल ले फिर मैं करती हूँ। और कपड़े सारे, मतलब सारे तो नहीं, सूख चुके हैं आधे, और आधे मैं अभी डाल कर आ गई हूँ। बहुत तेज़ धूप हो रही है, बहुत तेज़, बाल इतने से टूटे हैं, तो मैं ज़रा थ्रो अवे करके आ आ जा गोलू, पी लिया उसने, पी लिया। थोड़ा सा रह गया था दूध तो उसने आना के पापा ने पी लिया। ये देखो, ये देखो, देख रहे हो, ये मैंने वॉश किए थे, यहाँ फेंक दिया। इसके टॉय ऐसे करता है, ये सब फैला फैला के सब रखता है, सारी चीज़ें घेरता है। मैं तो बहुत परेशान हो गई हूँ। इसका तेल, तेल ही आ जा भाई, क्या कर रहा है तू, क्या कर रहा है गोला, आजा आजा बेटी, ये चलो चलो हम तुम्हारा, मैं इसका वेट चेक करती हूँ अब, ठीक है? खड़ा इधर तू। हाँ थक गई मैं। ये देखो, ये गया नीचे, ये भी गया नीचे, और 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 ये भी गया नीचे, सब नीचे करता है। मैं पहले निकालती हूँ, पहले मैं ना अपना वेट करती हूँ, बहुत दिनों से अपना वेट भी नहीं चेक किया, देखती हूँ कितना है मेरा वेट। अरे अरे हटो, मैं अपना चेक करती हूँ पहले वेट। गोलू रुक जा बेटा, मेरा वेट है, मैं सही से सही से खड़ी जाती पहले तो। फोर्टी, मेरा है फोर्टी एट, मेरा है फोर्टी एट। गोलू का चेक करते हैं अब। आओ गोला, खड़ा हो बेटा। ये देखो गोलू का वेट है। हम्म, अब चेक करते हैं। रुक तो जा, टेन पर आ रहा है। तुम दस किलो को है, दस किलो का है ये, बहुत कम वेट हो गया, नहीं तो उसका वेट बिल्कुल सही चल रहा था। जितना मंथ से चल रहा था ना उतना ही मंथ से ना इसका वेट बिल्कुल ठीक था। तो एकदम से वेट गिर जाता है ना तो बहुत दुख होता है, इसलिए ना मैं चेक नहीं करती। हाँ मैं वो क्या बेटा, हाँ ये मैंने देखा, हाँ कल मैं इसका ऑडिशन देख रही थी, ये आ गई एकदम से, बहुत लोग जानते हैं ऐसे तो।
डांस के बारे में
मैं थक गई हैं।
तो मैं नहीं जानते।
हाँ तो मैं कह रही थी इसका वेट है दस किलो और हाइट, हाइट कितनी होगी यार इसकी हाइट? ये हाइट ना करवाएगा नहीं, इंची टेप रखा हुआ है, मुझे मालूम है करवाएगा नहीं ये एक जगह। हाइट मैं चेक करती हूँ पहले कितनी है, ऐसे बता नहीं पाऊंगी ना ही ये करवा पाएगा। और बिल्कुल फ्री होके बैठ गई, बस मुझे रोटियां बनानी है जो कि आप आएगी तब बनाऊंगी मैं। बाल आज मेरे कम टूटे हैं क्योंकि वैसे खैर जब भी मैं ऑयलिंग करती हूँ तो बाल कम ही टूटते हैं, बट बालों की लेंथ तो बड़ी बड़ी सी है, बट ये है देखो नीचे से ना पूंछ सी ऐसी हो रही है तो अच्छे लग-, लगते हैं। मैं क्या सोच रही हूँ आप मुझे बताना, ठीक है। अच्छा पहले मुझे ये बताना कि कौन कौन, मेरा ना बहुत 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 ज़्यादा मन कर रहा है कि मैं लाइव आऊँ आप सबसे, क्योंकि मेरा जो लाइव होगा वो फर्स्ट टाइम होगा। मुझे खुद, अ, डर सा लग रहा है, अजीब सा भी लग रहा है कि लाइव कैसा होता है कैसा नहीं, बट मेरा बहुत मन है लाइव आने का। अच्छा कौन कौन चाहता है कि मैं लाइव आऊँ और किस, अ, किस टाइम आऊँ, किस दिन आऊँ, ठीक है, ये भी मुझे बताना। और दूसरी चीज़ कि मैं सोच रही हूँ कि मैं दो ऑप्शन देती हूँ, ठीक है, बाल मैं कैसे कटवाऊँ, मतलब मेरा खैर मेरा खुद का मन है कि मैं बाल रखूँ अपने सिर्फ इतने, ताकि चोटी की भी झंझट ख़त्म और खुले खुले रहेंगे तो अच्छे लगते हैं। मैं इतने चाहती हूँ कि मेरे इतने बाल हो। और दूसरा है लेयर कटिंग, अगर मैं लेयर करवाती हूँ तो आप मुझे बताना लेयर कटिंग करवाऊँ या फिर इतने रखूँ, इतने शोल्डर तक, ठीक है। तो ये सब मुझे बताना। वो चला गया है अंदर और <clears throat> अब मैं कर रही हूँ वीडियो का एंड। आ जाओ बेटा, आज आज मेरी बेटी क्या लेकर आई है। या तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे, अ, बच्चे जैसे बड़े होते रहते हैं ना तो, अ, हाइट या तो हाइट निकलती है, क्या है, तो हो सकता है कि बच्चे वेट कम होता होगा। नहीं तो भैया हम तो बहुत कोशिश करते हैं कि बच्चा ये खाए वो खाए, हेल्दी रहे। हेल्दी है मतलब हेल्दी तो नहीं, हेल्दी अंदर से हेल्दी है, एक्टिव है। सबसे मेन चीज़ होती है कि एक्टिव रहना चाहिए बच्चा, तो अपना ये खेलता रहता है। और बस यह है कि थोड़ा सा पतला हो गया है ना तो थोड़ा सा दुख होता है। और ना बीमारी ऐसी थी, वो भी बचपन में ठीक थी, उसके बाद जैसी वो बड़ी होती गई ना वो भी पतली होती गई। ऐसा ही होता होगा शायद। देखो कुछ खाया उसने,
ना। कैसा है?
क्या है?
पता नहीं है। तुम देख खुद देख।
चलिए मैं वीडियो पर करती हूँ एंड मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye. क्या खाया तुमने, इधर दिखाओ जरा।